वो लिखते हैं कि चिकित्सा ही यही है इन चीज़ों की। मैं शुरू से शुरुआत कर रहा हूँ अष्टांग हृदयम की। पिछली वीडियो में हमने बात की थी वात पित्त कफ शरीर का धारण एवं पोषण करते हैं उन्हें धातु कहते हैं। ये मेन चीज़ है, ओजस सबसे मेन चीज़ है शरीर के अंदर। तो आपके बोलने भर की देरी है, सौ सौ बंदे आपकी आपसे प्रभावित रहते हैं, अगर सामने मिल जाए तो सौ के सौ प्रभावित हो सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सूर्यवंशी स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल में। और अष्टांग हृदयम के एपिसोड फोर में हमने बात की थी वात पित्त कफ के बारे में, और आज हम बात करेंगे शरीर के अंदर विद्यमान सात धातुओं के बारे में और जानेंगे कि वाग्भट जी ने इनके बारे में क्या-क्या लिखा है। तो वो लिखते हैं यहाँ पर धातुओं का वर्णन। आयुर्वेद शास्त्र में रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा तथा शुक्र, ये सात धातु कहे जाते हैं। और जब ये वात आदि दोषों द्वारा दूषित किए जाते हैं तो इन्हें दुष्य कहते हैं। अर्थात ये शुद्ध है तो इन्हें धातु कहा जाता है, लेकिन अगर वात पित्त कफ के द्वारा अगर इन्हें दूषित कर दिया जाता है तो इन्हें दुष्य कहते हैं। यहाँ पर हम समझ लेते हैं रस जो सर्वप्रथम शरीर के अंदर तैयार होता है। आप खाना खाते हैं तो रस तैयार होता है, उस रस से तैयार होता है रक्त अर्थात खून, और इनसे मिलकर के तैयार होता है मांस। उसके बाद मेद अर्थात चर्बी तैयार होती है। उसके बाद में अस्थि अर्थात हड्डी तैयार होती है, और उसके बाद मज्जा, हड्डियों की नलियों में जो गुद्दा रहता है उसे मज्जा बोलते हैं। और अंत में तैयार होता है शुक्र, जिसे हम वीर्य के नाम से जानते हैं। ये हो गई हमारी धातु। और वो लिखते हैं कि वात आदि दोषों अर्थात वात पित्त कफ के द्वारा दूषित हो जाते हैं तो इन्हें दुष्य कहते हैं। फिर ये धातु नहीं रह जाती है, फिर ये दुष्य हो जाती है। उसके बाद ये लिखते हैं मलों का वर्णन। मूत्र, पुरुष तथा स्वेद अर्थात पसीना आदि मल कहे जाते हैं। भगवान धन्वंतरी की मान्यता है वात आदि तीनों दोष, रस रक्त आदि सातों धातु तथा मूत्र आदि शरीर के मल ही शरीर के मूल है, अथवा यो समझिए कि यह शरीर दोष धातु मलमय है, ये ही इसके तत्व है। आगे वे पुनः इसी संबंध में कहते हैं रस रक्त आदि मतलब सात धातुएं शरीर को धारण करने से धातु कहे जाते हैं।
इसका अर्थ है जो द्रव्य शरीर का धारण एवं पोषण करते हैं उन्हें धातु कहते हैं। जो द्रव्य शरीर का धारण एवं पोषण करते हैं उन्हें ही धातु कहते हैं। यही कारण है कि सम अवस्था में स्थित वात, पित्त, कफ दोषों को भी धातु कहा जाता है। वा पिछली वीडियो में हमने बात की थी वात, पित्त, कफ अगर सम अवस्था में है तो उन्हें धातु कहा जाएगा, उन्हें दोष नहीं कह सकते आप। ये पिछली वीडियो में हमने जाना था, अगर पिछली वीडियो आपने नहीं देखी है, मैं शुरू से शुरुआत कर रहा हूँ अष्टांग हृदयम की, तो पहली पिछली वीडियो आपने अगर नहीं देखी, आप डायरेक्ट इस वीडियो पे आए हैं, तो आपको यही कहना चाहूँगा कि एक बार ज़रूर देखें उन वीडियो को भी, तो उससे क्या होगा, ये वीडियो आपको और जल्दी अच्छे से समझ में आ जाएगी। जो शरीर को दूषित करते हैं उन्हें दोष कहा जाता है। खाना अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है। अगर आप अच्छा खाना खा रहे हैं, द्रव्य अच्छा है, आपका भोजन अच्छा है, तो उससे साफ रक्त तैयार होगा, साफ मांस, मतलब ये दूषित होने वाले नहीं है। अब आप खाना ऊट पटांग खा रहे हैं, जैसे चाउमीन, मोमोज, बर्गर, ये जितना भी मतलब बाहर का रेड वाला खाना हो गया, ये अगर आप खाते हैं तो इसी प्रकार का रस तैयार होगा, उससे खून दूषित होगा और दूषित खून पूरे शरीर में संचारित होता है, वह पूरे शरीर को दोष में बना देगा। यही बात वो बोलना चाहते हैं। आप इसे सीधे शब्दों में समझ लीजिए कि जिस प्रकार का आप खाना खाएंगे उसी प्रकार का आपका शरीर हो जाएगा। अगर शरीर में अच्छा खाना डाल रहे हो तो ये चीज़ें धातु में आएगी, अगर बेकार खाना डाल रहे हो, आहार विहार जो आपका शास्त्र निर्देश नहीं है, तो फिर ये दोष में आएंगे। यही कहना चाहते हो। महर्षि पुनर्वसु के अनुसार वात आदि दोष ही रस रक्त आदि धातुओं को दूषित करते हैं। वो भी यही बात लिखते हैं। वात आदि दोष भी शास्त्र निर्देश, ये देखिए यहाँ पे लिख दिया है, वात आदि दोष भी शास्त्र निर्देश विरुद्ध आहार विहार के सेवन से ही दूषित होते हैं। सौ बात तो की एक बात है, इस चीज को समझ लीजिए। इसके बाद वो लिखते हैं मल। मल के बारे में लिखते हैं, मूत्र आदि जो मल कहे गए हैं वे भी दुष्य कहे जाते हैं। आगे चलकर वाग्भट जी ने रस आदि धातुओं के मलों का इस प्रकार वर्णन किया है। जैसे सबसे पहला है हमारा रस का मल अर्थात कफ, इसका मल हो गया कफ। फिर आता है रक्त, रक्त का है पित्त।
पित्त के जितने भी रोग होते हैं उनका सर्वप्रथम इलाज रक्त को शुद्ध करने से करना चाहिए। अगर पित्त की कोई भी बीमारी आपको है पित्त से जुड़ी हुई, तो सर्वप्रथम खून को साफ करने से करनी चाहिए। तीसरा, कान, नाक आदि छिद्रों में से जो मल होता है वह मांस का मल है। कान, नाक आदि छिद्रों में से, छिद्र जितने भी है उनमें से जो मल निकलता है वह मांस का मल है। मेदस चर्बी का पसीना, क्योंकि मेदस पुरुष के पसीने से मेदस की जैसी दुर्गंध आती है। अस्थियों के मल, नख तथा रोम, क्योंकि अस्थि सार पुरुष के शरीर में रोम और केश अर्थात बाल खूब होते हैं। मज्जा का मल त्वचागत स्नेह, स्नेह का अर्थ होता है तेल, तथा नेत्र एवं मल का स्नेह। अगर ये मज्जा का मल त्वचागत स्नेह अगर समझ में नहीं आया, आपको बता देता हूँ। जैसे मैं बैठा हुआ हूँ, ऑटोमेटिक शरीर पर एक तेल का सा आवरण छा जाता है, ये मज्जा का मल होता है। मज्जा सार पुरुष का शरीर चिकना रहता है और जिसके शरीर में मज्जा की कमी रहती है उसकी त्वचा रुखी होती है। जिस जिसकी हड्डियों में चिकनाई कम है, बोलते हैं ना हड्डियों की चिकनाई खत्म हो गई, ये अंदर वाली चिकनाई ये एक होती है, जोड़ों की चिकनाई ये हो गई, अंदर वाली चिकनाई। हड्डियों के अंदर में जो खोल होता है उसके अंदर जो गुद्दा होता है उसे मज्जा बोला जाता है। और सातवां है हमारा शुक्र का मल, जो कि है ओजस। ये मेन चीज़ है ओजस, सबसे मेन चीज़ है शरीर के अंदर। इसे शुद्ध तरीके से अगर आप बनाते हो, दोनों तरीके का ओजस होता है, राक्षसी ओजस भी होता है, देव ओजस भी होता है, दोनों प्रकार का ओजस होता है। अगर आप इसे शरीर सही प्रकार से तैयार करते हो ओजस को, तो आपके बोलने भर की देरी है, सौ सौ बंदे आपकी आपसे प्रभावित रहते हैं। अगर सामने मिल जाए तो सौ के सौ प्रभावित हो सकते हैं। ये वही चीज़ है ओजस, जिससे लोग आपसे प्रभावित होते हैं। इसके मतलब अनगिनत फायदे हैं, इसके बारे में अलग से बात करेंगे, बड़ी विस्तृत जानकारी है ओजस। इसके बाद में वो लिखते हैं दोष धातु मलों की वृद्धि एवं क्षय अर्थात घट जाना। शरीर से संबंधित उक्त वात आदि दोष अर्थात वात पित्त कफ, रस आदि धातुओं, रस आदि अर्थात सातों के सातों धातुओं, मलों के समान गुण धर्म वाले पदार्थों का सेवन करने से उनकी वृद्धि होती है। उसी प्रकार का भोजन करते हैं उनसे मिलते जुलते तो उन चीज़ों की वृद्धि होती है। जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताता हूँ, अभी हम बात कर रहे थे ये किसकी थी, मज्जा की। घी वगैरह खाते हैं, तेल वगैरह, मतलब तेल तो एक अलग चीज़ हो गई, घी वगैरह, मक्खन वगैरह, और तेल भी अगर तरीके से खाया जाए, तेल आसानी से नहीं पचता है, भारी ज़्यादा होता है, पर अगर आप खाते हो और आसानी से पचाते हैं, मतलब मेहनत करते हो उसके लिए, व्यायाम वगैरह कर लेते हो और वह पच जाता है शरीर के अंदर, तो उन मज्जा जो है उसकी वृद्धि होगी आपके शरीर के अंदर। यही यही बात लिखते हैं। और उन उनके विपरीत गुण वाले पदार्थों का सेवन करने से उनका क्षय होता है। उनका विपरीत सेवन करने से उनका क्षय होता है। जैसे आप अगर मीठा खा रहे हैं और शरीर के अंदर शुगर बढ़ गया, अब डॉक्टर बोलता है आप खाइए क्या, करेला, त्रिफला, अर्थात कसेला और कड़वा दे खाने के लिए बोलते हैं, तो वो घट जाता है। बढ़ा उनके कारण था, उस जैसी चीज़ खाई, शुगर जैसे शुगर मीठा खाया तो शुगर बढ़ गई, उसके विपरीत खाया तो वह घट गई। ये सेम टू सेम उसी प्रकार की बात है। अभी आगे जिक्र आएगा, रसों का जिक्र आएगा, अगली वीडियो में जिक्र करेंगे, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और बड़ी ही गजब की वीडियो होने वाली है अगली। इसके बाद वो लिखते हैं, इसी को डिकोड करते हैं, दोष धातु मलों का उचित प्रकार का बढ़ना तथा क्षीण होना स्वास्थ्य वृद्धि में कारण होता है। अनुचित प्रकार से होने वाला वृद्धि क्षय रोग उत्पत्ति का कारण हो जाता है। महर्षि सुश्रुत ने सूत्र स्थान के चौदहवें अध्याय में इसका विस्तृत वर्णन किया है। वो लिखते हैं कि महर्षि सुश्रुत ने अपनी किताब के अंदर चौदहवें अध्याय के अंदर इसका विस्तृत से वर्णन किया है, क्योंकि महर्षि वाग्भट जी ने अलग-अलग ग्रंथ लिख करके उनसे इस, इस पुस्तक का निर्माण किया है, तो उनको जानकारी है कि जिस पुस्तक से मैंने जो मैन मैन जानकारी उठाई है वहाँ पर कितना लिखा हुआ है, तो वो उसी चीज़ को बता रहे हैं। सारांश यह है कि समान गुण कर्म वाले पदार्थों से सभी समान भाव, दोष, धातु, मलों की वृद्धि होती है समान पदार्थों के सेवन से। जैसे मज्जा है, मज्जा में तेल घी तेल खाते हैं तो इसकी वृद्धि होगी। असमान गुण धर्म वाले पदार्थों से उन उन भावों का क्षय हो जाता है। यही कर्म इनकी चिकित्सा भी है। बढ़ते हुए दोष धातु मलों को घटाकर सम करना और घटे हुए को बढ़ाकर सम अवस्था में ले आना चाहिए। वो लिखते हैं कि चिकित्सा ही यही है इन चीज़ों की।
हड्डी मजबूत करनी है तो घी खाइए। ज़्यादा समस्या हो गई है तो कुछ दिन घी छोड़ दीजिए और त्रिफले का सेवन कीजिए। यही इन चीज़ों का तोड़ है। कहने का मतलब ये है, मीठा ज़्यादा खा लिया है, शुगर बढ़ गई है, करेला खाइए कुछ दिन, सम ले आइए उनको। और त्रिफला इन चीज़ों को सम रखने का सबसे बेस्ट फॉर्मूला है। जिक्र आएगा आगे महर्षि वाग्भट जी ने और उनके बाद उनके व्याख्यान और सूत्र बताने वाले इस समय मतलब हमारे समय में हुए राजीव दीक्षित जी, उन्होंने बहुत ज़्यादा व्याख्यान किए हैं अष्टांग हृदयम के ऊपर, महर्षि वाग्भट के सूत्रों के ऊपर बहुत ज़्यादा व्याख्यान दिए हैं। उन्होंने बहुत ज़्यादा जोर दिया त्रिफले के ऊपर, तो कुछ तो बात होगी, आजमाया हुआ होगा उनका। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी अष्टांग हृदयम का एपिसोड पाँच। और अगली वीडियो में हम बात करेंगे छह रसों के बारे में। छह प्रकार के रस होते हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। बड़ी ही दिलचस्प जानकारी होने वाली है अगली वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और जानकारी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। बाकी धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।